आज मैं आप से बात करने जा रहा हूँ कि S.I.P. means लोग बोलते हैं S.I.P. करानी हैं और ज्यादा तर आज की डेट में सबको एक easy way लग रहा है कि S.I.P. एक बहुत अच्छा माध्यम है तो पहले हम इस topic पर यह चर्चा करते हैं कि S.I.P. है क्या चाहिए तो दोस्तो S.I.P. का एक full form होता है systematic investment plan जिसका मतलब यह होता है कि हम किसी मलब की अपने amount को एक छोटे-छोटे amount में पे करके एक बड़ा सा corpus तयार कर लें तो इसको सिंपल सा एक नाम दे दिया गया है systematic investment plan को S.I.P. करूप में तो आज अगर आप यहां पर भी देखते हैं कहीं पर भी बात करते हैं तो लोग आता है कि S.I.P. best है suppose that कि हम अपने बच्चों के लिए goal set up करना चाहते हैं कि उसकी परभिरिश हम अच्छी करें और उसकी पढ़ाई लिखाई को हम आगे से आगे जितना अच्छा हम कर सकते हों करें तो हमारे गूल होता है कि हमें suppose that कि अपने बच्चे को पढ़ाने के लिए उसको higher education के लिए मेरे को एक 50 लाग की जरूरत है तो 50 लाग की जरूरत के लिए हमें करना ये पड़ेगा कि 50 लाग मेरे को तुरन तो कहीं से मिलेगा नहीं या तो मेरे पैसा हो जो रखा हुआ है तो जिसको हम कभी भी अपना यूज कर सकते हैं तो उस कारपस को जो हमने अपना 50 लाग का एक अनुवान लगाया है कि आने वाले हमें 15 साल में 50 लाग के जरूरत पढ़ेगी और जिसका एमांट एक इतना छोटा हो जाता है कि हर महीने उसके अज मैं आपको मिट्र फंड की कुछ जानकारी आपको और पार सेयर करना चाहता हूं सब्सक्राइब तो मैं आपको बताना चाहता हूं है कि कंपनी का एक टार्गेट होता है कि जिसमें की मनलब उन्हें अपनी एक कंपनी को बनाया है और कंपणी में उन्होंने अपने सेयर गोल्डर्स रखे हैं तो सेर उल्डर्स में भी हम माल लेते हैं कि वो सो हैं, हजार हैं, या लाकों में हैं तो एक investment amount होता है कि हमें corpus इतना चाहिए उस corpus के according सब को distribute हो जाता है जब distribute हो जाता है तो सब का एक collection आता है जब collection आता है तो उसी को हम लोग mutual बोलते हैं जब collection आता है तो हमारा क्या होता है कि एक fund तयार हो जाता है जिसको हम लोग mutual fund होते हैं और उस fund में जिपने भी लोग होते हैं वो हमारे shareholders होते हैं और mutual fund में हम लोग जो भी चीजें दूसों को देते हैं या जो भी उसकी ranking चलती है वो NAV के according चलती है NAV का मतलब होता है net asset value और यह per day यह up and down होती रहती है क्योंकि किस दिन मार्केट में हमारा जो investment है तो हम लोग में जो mutual fund का जित्ता भी investment है हम अलग-अलग company के करते हैं वो power भी हो सकती है, banking भी हो सकती, infrastructure भी हो सकती है real estate भी हो सकती है, medicines भी हो सकती है, oil बगरा में भी investment किया जाता है companyों में तो यह सारी चीजे सब अलग-अलग है तो उससे क्या होता है कि पर्ड एक-एक performance देखी जाती है कि कहां पे हमारा कि जगह का performance अच्छा आया और कि जगह का नीचे चला गया तो टोटल आल ओवर जब हम उसको calculate करते हैं तो पर्ड एक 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 एनेवी generate होती है जिसमें यह हमारा निश्कर्स निकलता है कि हमारी value आज हमारी एक रुपए बढ़ गई दो रुपए बढ़ गई या पैसों में बढ़ गई या कभी-कभी क्या होता है कि यह value में दी परी चलता है आज हमारा bank जो है करीब 5% या 75% की rate पे आ गया है जिकर अकर mutual funds को अगर आज भी हम देखें तो करीब 8% का return हमको यह देखे जाता है मार्केट किसी भी तरीके से up and down भूई हो क्योंकि इसमें परड़ है कि हमारी जो net asset value जो होती है up and down होती रहती है लेकिन on average जब हमारा पूरा calculation होता है कि हम साल का पूरा calculate करते हैं तो जिस्ता भी हम जमा है तो उस पर जब हम निकालते हैं कभी मिन्मूम 8% या थोड़ा नीचे भी हो सकता और कभी-कभी तो यह बढ़ते हमारा 25% या 30% तक की growth पे चला जाता है तो यह अलग मैटर है कि वह किस company में mutual fund को invest गया गया है किते percent पे किया गया है किते ratio पे किया गया है यह मैंने हमारा mutual fund कर रहता है लेकिन mutual fund best इसलिए है कि हम लोग एक छोटे-छोटे amount से भी इसका start कर सकते हैं लोग कहता है कि मेरे पाप payment नहीं है हम payment ज्यादा आपको नहीं दे सकते हैं तो यहां पर अगर आप एक simple amount देखें तो इक 500 रुपैसे भी आप एक SIP अपनी start कर सकते हैं और जब तक आपकी इच्छा हो आप चला सकते हैं इसमें दो तरह के investment होते हैं एक हमारा open ended होता है और दूतरा हमारा close ended होता है open ended का मतलब यह होता है कि किसी वक्त भी हम पैसा अपना विल्डॉव कर सकते हैं जो जेनरेट में एक देख्षियो इलगार होता है कि हम 3 साल से पहले किसी भी fund को विल्डॉव नहीं कर सकते हैं अगर हम SIP के थूँ अगर हम low ended लेते हैं तो आप यह मान के चलिए कि 3 साल के बाद आपकी एक SIP का पैसा फ्री होता है अगर आप total SIP का पैसा चाहते हैं तो उसके लिए हमें करीब 6 साल का वेट करना वड़ता है क्योंकि एक-एक SIP हर मेंने हमारी फ्री होती जाती है अगर मार्केट ने अच्छा परफॉंसन दिया तो महिने वन में अगर हमारा कुछ नहीं अगर 5% परफिट बुक कर लिया तो हम उसको विड़व भी कर सकते हैं लेकिन इसमें और भी आती है कि किसी वक्त भी हम अगर इसको विड़व करते हैं तो अगर पहले कर देते हैं तो एक परसंट हमारा exit लोड भी इस पे लग जाता है लेकिन वह एक नॉमिनल होता है तो इसलिए उसके ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता है आजशी रेट में mutual fund में हमारे इस्टेम वैलू का भी चार्जिस कट रहा है तो अगर हम उसको अजार रुपय पे देखते हैं तो करीब वो पैसो में होता है तो करीब पैसो में होता है तो हमारा mutual fund आज भी best है तो उसको मेरी सला यह है कि आप लोग भी अपना च्छोटा सा इंवेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं जो कि मामूली सित 500 रुपय ते स्टार्ट होती है और उसको आप अपना होर्जन देख लें कि हमें 3 साल के चाहिए 5 साल चाहिए 10 साल जो को आज के लिए इतना काफी है ताकि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो आप मेरे को कमेंच करके जरूर से जरूर बताए और मेरे यूटूब के नॉलेज इंपो चैनल को जरूर सब्स्क्राइब करें ताकि आपको आने वाले किसी भी चैनल पर जो भी जानका जायेगा तो इसका अच्छा मादियम है कि SIP के तुरू हम उसको जितने साल का हम टाने ओर देते हैं उसको मन्तली डिवाइट कर देते हैं जो चोटा हो जाता है और चोटा-चोटा-चोटा एमौं हम इंवेश्च करना परू कर देते हैं और वह एक ऐसे देट पर होता है कि हमारी जो भी डेट हम चूज करते महीने की उस डेट पे हमारा वो एमाउंट आप टो डेविट हमारे अकाउंट पे होता है क्योंकि S.I.P. में हम लोग कैस नहीं लेते हैं तो सीधे वो एकाउंट से ही डेविट होता है जितनामंट जोड़ना था वो हमारा वो तो एड़ होता है उसके लाबाज जितना पी इडिशनल हमारी बढ़ती है तो वह अगर वने 30,000 का वहां पर रिश्यो लेकर चलारे हुए आप पर पास ज्यादा पेमेंट नहीं भी है तो भी आप उसको मंत्री छोट छोटा छोटा डिवाइड करके उसको आप ले सकते हैं तो दोस्तों जी जानका विए आपको कहती लगी इसके लिए आप मेरे को जरूर जरूर कमेंट्स करके बताएं हमारे यूटूब के नौड़िज इंफो चैनल पर अगर आपको कोई भी चीज पसंद आई है तो आप उसके कमेंट्स करके मेरे को जरूर से जरूर बताएं और हमारे चैनल जो यूटूब का है नौड़िज इंफो इसको जरूर जरूर सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा ज्यादा आप हमें कमेंट्स करके बताईए कि हमारे चैनल में आपको क्या चीज अच्छी लगी और क्या चीज नहीं अच्छी लगी अगर आपका राय हमारे लिए बहुत मैंने रखता है इसलिए आप ज़रूर से ज़रूर इस चीजिश को करें धन्यवाद में नौलेज ब्यक्ति करता हूँ और आगे मैं आपको जो भी जानकारी दूँगा बहुत ही शटीक होगी और आपके जीवन में कितना अमल करते हैं पुश्षिश को ये गौर करने वाली बात है तो बने रहे हमारे यूटूब चैनल पर नौलेज इन्फो के और देखते रहे हमाई नई अजे को जा है खूने हुटा